Hello everyone, very good afternoon to all of you. तो शुरू करते हैं आज का हमारा लेक्चर। तो आज हम स्टडी करने जा रहे हैं the acidic strength of oxo acids, ठीक है। तो आज के लेक्चर के अंदर हम एसिडिक स्ट्रेंथ के बारे में पढ़ेंगे फॉर दी ऑक्सो एसिड्स। तो ऑक्सो एसिड्स के अंदर हमारे पास बहुत ही इंटरेस्टिंग से ट्रेंड्स रहते हैं एसिडिक स्ट्रेंथ के अंदर। तो जैसे पहले आपको पता होना चाहिए कि ऑक्सो एसिड्स हमारे पास होता क्या है, ठीक है। तो एग्जांपल से समझते हैं, let us consider an example कि मान लो मेरे पास एक, हमारे पास एक ऑक्सो एसिड है जिसका मोलिकुलर फार्म, जिस, जिसका फार्मूला है हमारे पास जेड ओ एच, ठीक है। ठीक है, तो यहाँ पे जेड हमारा एक ऐसा ग्रुप है जो कि आपके पास एसिडिटी जो होगी कंपाउंड की उसको डिटरमाइन करेगा, ठीक है। तो जेड हमारे पास यहाँ पे एक ऐसा एटम होगा जो कि आपके पास जो एसिडिटी होगी कंपाउंड की उसको डिटरमाइन करने में हमारी हेल्प करेगा, ठीक है। तो अब देखिए जो स्ट्रेंथ रहेगी ना आपके पास यहाँ पे ऑक्सो एसिड्स की, वो मेनली आपके पास तीन फैक्टर्स के ऊपर डिपेंड करेगी, ठीक है। तो इसमें पहला फैक्टर जो हमारा रहेगा, तीन फैक्टर्स है जिनके ऊपर ये आपके पास जो स्ट्रेंथ होगी ऑक्सो एसिड्स की वो डिपेंड करेगी। तो इसमें पहला जो हमारा फैक्टर रहेगा that will be your size of atom, ठीक है, जो कि आपका एटम है इसका साइज के कैसा होगा हमारे पास, ठीक है। सेकंड फैक्टर हमारे पास रहेगा जो इलेक्ट्रोनेगेटिविटी होगी हमारे एटम की, ठीक है। पहला हमारा साइज़ है, सेकंड हमारे पास इलेक्ट्रोनेगेटिविटी है हमारे एटम की, और थर्ड जो हमारा फैक्टर रहेगा, ठीक है, थर्ड फैक्टर हमारे पास रहेगा जो ये हमारे पास जेड ग्रुप है इसका इंडक्टिव इफेक्ट, ठीक है। ठीक है, जो भी हमारे पास ये जो हमारा जेड ग्रुप होगा इसके ऊपर जो भी हमारे सब्सटीट्यूएंट लगे हुए होंगे वो किस तरह से जो है हमारे पास इंडक्टिव इफेक्ट का रोल प्ले करते हैं, ठीक है, उसके ऊपर जो है हमारे पास ऑक्सो एसिड की स्ट्रेंथ जो है वो डिपेंड करेगी, ठीक है। तो यहाँ पे हमारे तीन मेन फैक्टर्स हैं जो कि हमारे पास ऑक्सो एसिड की स्ट्रेंथ को जो है डिटरमाइन करेंगे। पहला कि ये जो जेड एटम है इसका साइज़ कैसा है, सेकंड इसकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी, और थर्ड ये जो हमारा जेड एटम होगा इसके ऊपर जो हमारे पास सब्सटीट्यूएंट लगे हुए होंगे उनका इंडक्टिव इफेक्ट, ठीक है। तो अब देखिए अगर मान लो कि हमारा जेड एटम जो है स्मॉल साइज़ का हो, ठीक है, अगर हमारा साइज़ कैसा हो, स्मॉल साइज़ हो और हाईली इलेक्ट्रोनेगेटिव हो, जैसे अब आपके पास हेलोजन्स होते हैं हमारे पास, ठीक है, फ्लोरीन क्लोरीन ये वाले, ठीक है, अगर स्मॉल साइज़ का है और हाईली इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम है तो वो क्या करेगा, अगर हाईली इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम होगा तो डेफिनेटली वो इलेक्ट्रॉन डेंसिटी जो है ऑक्सीजन से अपनी ओर खींचेगा, ठीक है। तो जेड जो है इलेक्ट्रॉन डेंसिटी अपनी ओर अपनी ओर खींच लेगा ऑक्सीजन से। अब ऑक्सीजन के पास जो जब इलेक्ट्रॉन्स की कमी होना स्टार्ट हो जाएगी, ठीक है, ये इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट होना स्टार्ट हो जाएगा due to this highly electronegative atom, तो ऑक्सीजन क्या करेगा, डेफिनेटली यहाँ पे भी जो आपका ऑक्सीजन और हाइड्रोजन के बीच में बॉन्ड है वहाँ से इलेक्ट्रॉन्स जो अपनी तरफ को खींचना स्टार्ट कर देगा, ठीक है। तो ध्यान में रखना है कि जब भी आपके पास एटम का साइज स्मॉल होगा, इस जेड एटम का साइज स्मॉल होगा और हाईली इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम होगा, तो ये क्या करेगा, ये इलेक्ट्रॉन डेंसिटी जो होगी ऑक्सीजन से उसको अपनी ओर खींच लेगा। इन टर्न आपके पास इससे क्या होगा कि ऑक्सीजन इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट होना स्टार्ट हो जाएगा और वो आपके पास क्या करेगा, वो आपके पास यहाँ हाइड्रोजन से इलेक्ट्रॉन डेंसिटी जो है वो अपनी ओर को खींचना स्टार्ट कर देगा। तो अल्टीमेटली क्या होगा हमारे पास, ये जो बॉन्ड होगा आपके पास ऑक्सीजन और हाइड्रोजन वाला, ठीक है, ये जो शेड पेयर होगा वो डेफिनेटली ऑक्सीजन की ओर चला जाएगा, ठीक है, क्योंकि इलेक्ट्रॉन डेंसिटी ऑक्सीजन अपनी ओर ज़्यादा खींच लिया, तो यहाँ से आपका जो हाइड्रोजन आयन है इसका निकलना जो आपके पास बहुत ज़्यादा आसान हो जाएगा।
ठीक है। तो अगर मतलब हमारे पास जेड एटम, अगर हमारे पास स्मॉल साइज है, ठीक है, अगर मतलब हमारे पास small size and highly electronegative, ठीक है, हाईली इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम है, तो दैट मीन्स कि हमारे पास यहाँ से ये जो प्रोटॉन की डिसोसिएशन होगी वो बहुत ही ज़्यादा आसान हो जाएगी, ठीक है। क्यों होगी? क्योंकि मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया है, स्मॉल साइज और हाईली इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम यहाँ से इलेक्ट्रॉन डेंसिटी ऑक्सीजन से अपनी ओर खींचेगा, और जब ऑक्सीजन के ऊपर इलेक्ट्रॉन्स की कमी होना स्टार्ट होगी तो वो इस हाइड्रोजन, ये जो बॉन्ड है, ठीक है, इसको अपनी ओर खींचना स्टार्ट कर देगा, यहाँ से इलेक्ट्रॉन डेंसिटी अपनी ओर खींच लेगा, ठीक है। तो जब इलेक्ट्रॉन डेंसिटी अपनी ओर खींच लेगा तो यहाँ से जो प्रोटॉन है इसका निकलना यहाँ से बहुत ईजी हो जाएगा। तो जब ईजी हो जाएगा तो इसकी वजह से आपका कंपाउंड जो है वो ज़्यादा एसिडिक हो जाएगा, ठीक है। क्योंकि एसिडिक स्ट्रेंथ का मतलब क्या है हमारे पास, एसिडिक स्ट्रेंथ का मतलब है कि हमारे पास यहाँ से हमें प्रोटॉन रिलीज करना है, ठीक है। तो प्रोटॉन कब रिलीज होगा, जब यहाँ पे ये जो बॉन्ड होगा आपके पास, ठीक है, ये जो शेयर्ड पेयर होगा ऑक्सीजन और हाइड्रोजन के बीच में, ये बिल्कुल ऑक्सीजन की तरफ को आ जाएगा, ठीक है। तो being oxygen highly electronegative atom है, और खींचेगा कभी आपके पास शेयर्ड पेयर को, जब आपके पास इसके ऊपर इलेक्ट्रॉन्स की कमी आएगी, ठीक है। अगर इसके पास इलेक्ट्रॉन्स की कमी आती है तभी वो इस शेयर्ड पेयर को अपनी ओर ज़्यादा खींचेगा, ठीक है, और यहाँ से हाइड्रोजन को बाहर निकाल देगा, ठीक है। तो ऐसा कब होगा, जब कि जब इसके साथ में जो आपके पास ये जो जेड एटम लगा है ये आपके पास ऑक्सीजन से इलेक्ट्रॉन्स जो है अपनी ओर खींचना स्टार्ट करेगा, तभी आप, तभी ऑक्सीजन इस इलेक्ट्रॉन डेंसिटी को हाइड्रोजन से अपनी ओर ज़्यादा खींच पाएगा, और जो आपके पास डिसोसिएशन है प्रोटॉन की वो और ज़्यादा ईजी हो जाएगी, which makes compound to be acidic. तो अब याद रखना जितनी ज़्यादा हमारे पास इलेक्ट्रोनेगेटिविटी बढ़ती जाएगी इस जेड एटम की, ठीक है, उतनी ही ज़्यादा इलेक्ट्रॉन डेंसिटी वो ऑक्सीजन से अपनी ओर खींचेगा। इन टर्न ऑक्सीजन जो है ये पहले से इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम है, डेफिनेटली शेयर्ड पेयर तो इसी की तरफ को ज़्यादा होगा, लेकिन जब आपके पास जेड जो है हाईली इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम होगा तो वो ऑक्सीजन से इलेक्ट्रॉन डेंसिटी अपनी ओर खींच लेगा, और ऑक्सीजन जो है यहाँ से इन टर्न्स ये जो आपके पास हाइड्रोजन एटम होगा यहाँ से इलेक्ट्रॉन्स जो है वो सारे के सारे अपनी ओर को खींच लेगा, जिससे आपके पास हाइड्रोजन का जो डिसोसिएशन है वो आपके पास जो बहुत ही ज़्यादा ईजी हो जाएगी, ठीक है। तो जितना ज़्यादा आपके पास इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम होगा जेड, ठीक है, उतने ही ज़्यादा इलेक्ट्रॉन्स जो है आपके पास इस हाइड्रोजन से जो है आपके पास जो विदड्रॉ किए जाएंगे टुवर्ड्स द ऑक्सीजन एटम, ठीक है, और उतनी ही आसानी से आपका प्रोटॉन जो है यहाँ से निकल जाएगा, ठीक है। तो हम कंपेयर कर सकते हैं between the acidic strength of, यहाँ से मैं कुछ डिफरेंट हेलोजन एटम्स ले रहा हूँ, ठीक है। तो मान लो कि जेड मेरे पास है क्लोरीन, ठीक है, सी एल ओ एच, ठीक है। इसके अलावा मैंने, मैं ले रहा हूँ आपके पास बी आर ओ एच, ठीक है, and then we have I O H, ठीक है। तो इसको हम डायरेक्ट भी लिख सकते हैं इस तरह से, this is your H C L O, ठीक है, this is your H B R O and this is your H I O, ठीक है। तो यहाँ से अगर एसिडिक स्ट्रेंथ की बात करेंगे हम तो सबसे ज़्यादा एसिडिक स्ट्रेंथ किसकी होगी, जिसकी सबसे ज़्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिविटी होगी। तो सबसे ज़्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिविटी किसकी है, हमारे क्लोरीन एटम की, ठीक है। तो क्लोरीन बीइंग हाईली इलेक्ट्रोनेगेटिव, सबसे ज़्यादा इलेक्ट्रॉन डेंसिटी जो है आपके पास ऑक्सीजन से अपनी तरफ को विदड्रॉ करेगा, तो ऑक्सीजन सबसे ज़्यादा इलेक्ट्रॉन जो है आपके पास वो विदड्रॉ कर सकता है towards from the hydrogen atom toward itself, ठीक है। तो which makes this compound to be most acidic, ठीक है। तो जो हमारे पास वैल्यूज़ हैं पी ऑफ के ए, ठीक है, तो इसकी जो हमारी वैल्यूज़ रहेंगी तो एच सी एल ओ की हमारे पास ये वैल्यू होती है आपके पास, this is seven point four, इसकी हमारे पास value eight point seven and this for this compound this value is eleven point zero, ठीक है। तो मैंने आपको बताया था जितनी कम हमारे पास पी ऑफ के वैल्यू होती है हमारे पास, उतना ही वो स्ट्रॉन्ग आपका एसिड रहेगा, ठीक है।
तो ये ऑर्डर हमने कहाँ से एक्सप्लेन किया? This order has been explain on the basis of electronegativities value ठीक है? ये जो हमारी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी होगी, उसके बेसिस के ऊपर हमने इस ऑर्डर को एक्सप्लेन किया है, ठीक है? तो अगर आपसे एग्जाम में क्वेश्चन पूछा है कि compare the acidic strength of these acids तो आपने यहाँ पे सीधा बता रहा है कि chlorine being more electronegative atom ठीक है? ये ऑक्सीजन से इलेक्ट्रॉन्स जो है ज़्यादा खींच पाएगा अपनी तरफ को compare to that of bromine and iodine इसकी वजह से आपके पास ऑक्सीजन इलेक्ट्रोडेफिशिएंट होना स्टार्ट हो जाएगा और वो क्या करेगा, वो आपके पास जो इलेक्ट्रॉन डेंसिटी होगी इस हाइड्रोजन एटम से उसको अपनी ओर खींच लेगा, ठीक है? जिससे आपके पास इस हाइड्रोजन आयन का यहाँ से निकलना सबसे ज़्यादा ईजी हो जाएगा and this makes this compound to be the most acidic ठीक है? और यहाँ पे जो आपका आयोडीन होगा इलेक्ट्रोनेगेटिव है, लेकिन इसकी जो कैपेसिटी है आपके पास इलेक्ट्रॉन्स को विदड्रॉ करने की फ्रॉम द ऑक्सीजन एटम ठीक है? वो उतनी स्ट्रॉन्ग नहीं रहेगी क्योंकि आपके पास ये कम इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम है, ठीक है? ठीक है? तो greater tendency to withdraw electrons from oxygen chlorine की सबसे ज़्यादा इलेक्ट्रॉन जो है आपके पास टेंडेंसी रहेगी ऑक्सीजन से इलेक्ट्रॉन विदड्रॉ करने की, और यहाँ पे आपके पास आयोडीन की जो टेंडेंसी होगी इलेक्ट्रॉन विदड्रॉ करने की सबसे कम रहेगी इस कंपाउंड्स के अंदर। अब आपने साथ में एक चीज़ का और ध्यान रखना है, ये जो हमारा कंपाउंड जो हम लिख रहे हैं that is your Z O H ठीक है? ये वाला कंपाउंड जो है हमारे पास एसिडिक तभी रहेगा, ठीक है? This compound is acidic only when जब हमारे पास जो जेड ग्रुप होगा हमारे पास, इसकी जो इलेक्ट्रोनेगेटिविटी वैल्यूज होगी, ठीक है? This compound is acidic only if this compound is acidic only if जो हमारे पास यहाँ पे जेड ग्रुप है that is only if Z जो है, अगर इसकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी जो है वो 1.8 से ज़्यादा हो, ठीक है? If Z has electronegativity greater than 1.8 ठीक है? अगर इसकी वैल्यू 1.8 से ज़्यादा है तो ये कंपाउंड जो होगा आपके पास ये एसिडिक रहेगा, ठीक है? ठीक है, तो जैसे मैंने आपको एग्जांपल दिया, यहाँ पे हमारे पास मैंने कंपाउंड लिखा था आपके पास this C L O H, this compound is acidic. लेकिन अगर मान लो कि मैं आपके पास यहाँ पे एक ऐसा कोई एटम ले लूँ, ठीक है, इस जेड के अंदर मैं कोई ऐसा ऐसा एटम करूँ जिसकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी वैल्यू बहुत ही कम है, जैसे एग्जांपल के तौर पर मैंने सोडियम ले लिया, ठीक है, तो it will become N A O H. अब सोडियम की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी कितनी होती है आपके पास, जो सोडियम आयन है इसकी, जो सोडियम एटम होता है इसकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी वैल्यू होती है 0.8, ठीक है, तो 1.8 से कम है, दैट मीन्स दिस कंपाउंड जो है it will behave as no base, ठीक है। तो आप सभी ने देखा ही है कि अगर हमारे पास ओ एच ग्रुप होता ही है तो अगर आपके पास इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम जो है उसकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी जो इलेक्ट्रोनेगेटिविटी वैल्यूज होगी हमारे पास एटम की, अगर वो 1.8 से कम है तो वो कंपाउंड जो है आपके पास बेस बिहेव करेगा, लेकिन अगर इसकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी 1.8 से ज़्यादा है तो दिस कंपाउंड जो है it will behave as acidic, ठीक है, this will behave as acidic. तो इस चीज़ का भी आपने ध्यान में रखना है। तो देखिए जो आपके फर्स्ट टू फैक्टर्स है ऑक्सो एसिड की स्ट्रेंथ को कंपेयर करने के लिए, that is size of atom and electronegativity of atom, इसके बारे में हमने बात कर दी है। अब है आपके पास third effect, that is inductive effect of the substituent present on Z atom. मान लो कि हमारे पास जो जेड एटम, जो हमारे पास जो भी जेड एटम है ये वाला, ठीक है, जो भी कोई एटम होगा, जैसे क्लोरीन है मान लो हमारे पास यहाँ पे, तो अगर मैंने यहाँ पे आपके पास कुछ सब्सटीट्यूएंट जो है यहाँ पे प्लेस कर दिए, ठीक है, तो उनका इंडक्टिव इफेक्ट जो है आपके पास किस तरह से एसिडिक स्ट्रेंथ को जो है आपके पास इन्फ्लुएंस करेगा फॉर these oxo acids. तो एग्जाम्पल के तौर के ऊपर मान लो कि मैं यहाँ पे आपके पास जो एडिशनल ग्रुप मैं जेड के ऊपर लगाने जा रहा हूँ, ठीक है, तो उनको मैं कंसीडर कर रहा हूँ यहाँ पे ऑक्सीजन एटम्स के तौर के ऊपर।
तो मान लो कि जो एडिशनल ग्रुप्स हैं मेरे पास जेड एटम के ऊपर, उन पे मैंने कंसीडर कर लिया आपके पास ऑक्सीजन एटम्स को। तो अगर ऑक्सीजन एटम्स लगे होंगे मेरे पास जेड एटम्स के ऊपर तो दे विल, ठीक है, it will increases दी, ठीक है, it will increases the acidic strength, ठीक है। तो अगर मेरे पास जेड एटम के ऊपर एडिशनल जो ग्रुप्स होंगे, अगर मान लो वो ऑक्सीजन एटम्स लगे होंगे तो they will increases the acidity, तो वो एसिडिक जो स्ट्रेंथ होगी आपके पास उसको बढ़ा देंगे। तो अब मैं, अब हमें यही स्टडी करना है कि वो आपके पास एसिडिक स्ट्रेंथ को किस तरह से बढ़ाएँगे। तो देखिए सिंपल सी बात है, अगर आपके पास नंबर ऑफ ऑक्सीजन एटम्स जो है वो बढ़ते जाएँगे तो डेफिनेटली ऑक्सीडेशन स्टेट भी बढ़ती जाएगी, ठीक है। तो इससे होगा क्या कि जो आपके पास जेड एटम है इसका ऑक्सीडेशन नंबर जो है हमारे पास इंक्रीज होता जाएगा, ठीक है। तो जैसे जैसे आपके पास जो है ऑक्सीडेशन नंबर बढ़ता जाएगा जेड एटम का हमारे पास, तो इससे आपके पास जो एसिडिक स्ट्रेंथ होगी वो भी बढ़ती जाएगी। इस चीज़ को हम डिटेल में स्टडी करेंगे, तो पहले एग्जाम्पल्स ले लेते हैं हम, ठीक है। तो मान लो कि मेरे पास एसिड्स हैं, ठीक है, सपोज वी हैव एसिड्स, तो एसिड्स ले रहा हूँ मैं आपके पास, क्लोरीन की ही बात करेंगे, जेड एटम हमारा क्लोरीन रहेगा और यहाँ पे हमारे पास जो है अदर सब्सटीट्यूएंट जो है वो ऑक्सीजन एटम रहेंगे, ठीक है। तो एग्जाम्पल के तौर के ऊपर मान लो we have H C L O, ठीक है। अब आप यहाँ क्या करो, जेड के साथ जो है आप, जो आपका क्लोरीन एटम है इसके साथ आप ऑक्सीजन जो है वो ऐड करते जाओ, ठीक है। Now it will become H C L O two, ठीक है। अब हमारे पास जेड के साथ एक और सब्सटीट्यूएंट लग गया, that is your oxygen atom. Similarly अब यहाँ पे मैंने दो सब्सटीट्यूट, एक और ऑक्सीजन जो है यहाँ पे ऐड कर दिया, तो यहाँ पे दो सब्सटीट्यूएंट लग गए हैं जेड के साथ, तो it will become H C L O three. Similarly H C L O four, ठीक है, परक्लोरिक एसिड। तो हमें कंपेयर करना है the acidic strength of these acids, ठीक है। तो एग्जाम्स में कई बार आपसे डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा जाएगा कि compare the acidic strength of, ठीक है, आपको इस तरह से एग्जाम्पल दे दिया जाएगा आपके पास और आपको इनकी एसिडिक स्ट्रेंथ को कंपेयर करना है, ठीक है। तो जो मैं आपके पास बता रहा था कि जैसे हमने एडिशनल ग्रुप लगाया हमने जेड एटम्स के ऊपर, ठीक है, तो ये आपके पास कुछ भी नहीं है, इसको मैं सीधा सिंपल जो है इस तरह से लिख सकता हूँ, this is your H O C L, ठीक है। So this will be your H O C L O, ठीक है, मतलब क्लोरीन के साथ मैंने यहाँ पे एक ऑक्सीजन एटम लगाया हुआ है। सिमिलरली यहाँ पे मेरे पास एच ओ सी एल, ठीक है, ओ टू, ठीक है, यहाँ पे मैंने दो ऑक्सीजन एटम लगा दिए हैं यहाँ पे। एंड सिमिलरली यहाँ पे H, H O C L, यहाँ पे आपके पास जो है तीन ऑक्सीजन एटम लग गए हैं। So this is nothing your, इसको हम बोलते हैं एच ओ सी एल को आपके पास hypochlorite, this is called as your hypochlorite, ठीक है। Then your H, H C L O two जो होते हैं हमारे, this, this is called as your chlorite, ठीक है, इसको हम क्लोराइट बोलते हैं। And then H C L O three is called as your chlorate, और जो आपके पास H C L O four होता है आपके पास, this is called as your, perchlorate, this is called as your perchlorate या परक्लोरिक एसिड भी बोल, इसको बोलते हैं, ठीक है।
तो हमें कंपेयर करना है अब इन सभी की एसिडिक स्ट्रेंथ को, ठीक है। एग्जाम से कई बार आपसे डायरेक्ट इस तरह से क्वेश्चन पूछ लिया जाएगा कि compare the acidic strength of these different oxo acids of chlorine atom, ठीक है। तो आपने क्या ध्यान में रखना है कि जैसे जैसे हमारे पास नंबर ऑफ ऑक्सीजन एटम्स जो हैं बढ़ते जा रहे हैं हमारे पास, तो जो ऑक्सीडेशन नंबर होगा हमारे पास सेंट्रल एटम का, ठीक है। तो सेंट्रल एटम कौन सा इन ऑक्सो एसिड्स के अंदर, सेंट्रल एटम है हमारे पास क्लोरीन एटम, ठीक है। तो उसका ऑक्सीडेशन नंबर भी हमारे पास यहाँ पे बढ़ता जा रहा है, ठीक है। कैसे बढ़ता जा रहा है इसको लिखते हैं, that is our oxidation number, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे हमारे पास एसिडिक स्ट्रेंथ की बात कर रहे हैं हम, डेफिनेटली प्रोटॉन जाएगा यहाँ से आपके पास एच पॉजिटिव, ठीक है। एक आपके पास ओ टू नेगेटिव यहाँ पे जो आपका ऑक्सीजन ग्रुप है, ठीक है, ऑक्साइड एज ऑक्साइड यहाँ पे अटैच हो रहा है, तो this is two negative, this is plus one, ठीक है। तो नेट हमारे पास यहाँ पे जो उसकी ऑक्सीडेशन स्टेट आएगी that will be your plus one, ठीक है। अब यहाँ पे आपके पास क्या होगा, एक ऑक्सीजन और ऐड हो गया है तो oxidation state will be plus three, यहाँ पे दो ऑक्सीजन ऐड हुए हैं, that will be oxidation state जो है अब यहाँ पे प्लस टू और बढ़ जाएगी, ठीक है। यहाँ पे एक ही ऑक्सीजन है तो प्लस वन आ रही है, जब दो ऑक्सीजन हो जाएंगे तो प्लस, प्लस थ्री हो जाएगी। अब एक ऑक्सीजन और ऐड हो गया, it will be plus five, अब यहाँ पे एक ऑक्सीजन और ऐड हो रहा है प्लस सेवन, ठीक है। तो आप इजीली निकाल सकते हैं, ठीक है। अ, एक ऑक्सीजन के ऊपर माइनस टू चार्ज होता है, minus two into four minus eight and this is H plus, ठीक है। तो हमारे पास प्लस सेवन आपके पास ऑक्सीडेशन स्टेट जो है यहाँ से ईजिली निकल के आ जाएगी। तो देखिए जैसे जैसे सेंट्रल एटम के ऊपर जो है हमारे पास ऑक्सीडेशन स्टेट बढ़ती जा रही है हमारे पास, जो आपके पास एसिडिक स्ट्रेंथ होगी वो भी हमारी बढ़ती जाएगी। तो मतलब ऑर्डर क्या होगा हमारे पास एसिडिक स्ट्रेंथ का, so this is the order of acidic strength, ठीक है। तो आप बोल सकते हैं कि एसिडिक स्ट्रेंथ जो है हमारे पास ये हमारे पास इंक्रीज कर रही है इस तरफ को, ठीक है, it increases, ठीक है। और क्यों इंक्रीज कर रही है, क्योंकि हमारे पास ऑक्सीडेशन नंबर जो है यहाँ पे बढ़ता जा रहा है। अब जितना ज़्यादा हमारे पास ऑक्सीडेशन नंबर होगा डेफिनेटली हमारे पास जो इलेक्ट्रॉन को विदड्रॉ करने की जो कैपेसिटी होगी हमारे पास वो भी हमारी बढ़ जाएगी, ठीक है, जिससे हमारे पास हाइड्रोजन आयन का जो रिलीज होगा यहाँ से बहुत ही ईजी हमारे पास हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए इसी चीज़ को हमने एक्सप्लेन करना है on the basis of the, अ, जो हमारे पास आयन बनेगा, ठीक है, जो हमारे पास जब यहाँ से प्रोटॉन निकल के जा-, अ, प्रोटॉन निकल जाएगा तो हमारे पास उसके बाद जो आयन बनेगा that is our conjugate base जो हमारे पास बन के आएगा उसकी स्टेबिलिटी के बेसिस के ऊपर हम इस फैक्ट को एक्सप्लेन करेंगे, ठीक है, इस ऑर्डर को हम एक्सप्लेन करेंगे। That is हम इस ऑर्डर को एक्सप्लेन करेंगे on the basis of the stability of the ion form, ठीक है। तो आप सभी को पता ही है कि जब भी हमारे पास कोई एसिड जो है, ठीक है, जब वो प्रोटॉन निकालता है हमारे पास तो हमारे पास जो उसका एनायन बनता है that is called as conjugate base, उसको हम कॉन्जुगेट बेस बोलते हैं उस एसिड का, ठीक है। तो ये हमारा एसिड है, यहाँ से जब भी प्रोटॉन निकलेगा, ठीक है, तो जब इसका कॉन्जुगेट बेस बन के आएगा this will be this one, ठीक है। तो हमारे पास ये जो डिफरेंट एसिड्स हैं, ठीक है, तो इनके सभी के कॉन्जुगेट बेस बन के आएंगे। तो यहाँ से हम कंपेयर करेंगे कि हमारे पास कौन सा कॉन्जुगेट बेस जो है वो स्ट्रॉन्ग है, कौन सा कॉन्जुगेट बेस वीक है, ठीक है। तो ऑलरेडी हम पढ़ चुके हुए हैं पहले ही कि अगर हमारे पास जो है कोई स्ट्रॉन्ग एसिड होगा, ठीक है, if we have strong acid, ठीक है, तो उसका कॉन्जुगेट बेस जो होगा आपके पास, ठीक है, जो उसका कॉन्जुगेट बेस होता है आपके पास that will be your weak, ठीक है। एंड सिमिलरली अगर कोई एसिड आपके पास वीक है, ठीक है, तो उसका कॉन्जुगेट बेस होता है हमारे पास दैट इज़ योर स्ट्रॉन्ग, ठीक है। तो ये सब चीज़ें तो हम बेसिक्स पढ़ चुके हुए हैं, तो इसी बेसिस के ऊपर हम यहाँ पे कंपेयर करेंगे। देखिए अब मैंने ऑलरेडी आपके पास एसिडिक स्ट्रेंथ लिख दी हुई है यहाँ से, तो आप सभी को पता है कि सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट एसिड कौन सा है हमारे पास यहाँ पे, परक्लोरिक एसिड है, ठीक है। तो इसका मतलब क्या होगा, जो कंजुगेट बेस हमारे पास बनेगा परक्लोरिक एसिड का वो सबसे ज़्यादा वीक होगा, ठीक है। एंड सिमिलरली ये जो हमारा हाइपोक्लोराइट है, this is the weakest acid among these four, तो डेफिनेटली इसका जो स्ट्रॉन्ग, इसका जो कंजुगेट बेस होगा it will be the strongest. तो देखिए अपॉन आयनाइजेशन हमारे पास कॉन्जुगेट बेसिस क्या क्या बनेंगे, ठीक है। पहला है हमारे पास एच सी एल ओ, इसका कॉन्जुगेट बेस जो हमारे पास बनेंगे, ठीक है, this is our conjugate basis, ठीक है। तो कॉन्जुगेट बेस क्या बनेगा हमारे पास हाइपोक्लोराइड का, this will be your C L O negative जब प्रोटॉन निकल जाएगा। Similarly chloride C L O two negative, ठीक है, यहाँ से आपके पास C L O two negative जब प्रोटॉन निकल जाएगा। अब सिमिलरली क्लोरेट, ठीक है, C L O three negative बन जाएगा यहाँ से हमारे पास, this is your C L O three negative, और परक्लोरिक एसिड का बन जाएगा हमारे पास यहाँ से परक्लोरेट आयन, ठीक है। अब देखिए चारों केसेस में हमारे पास क्या हो रहा है, हमारे पास जो है वो एनायन बन के आ रहे हैं, ठीक है, और ये जो एनायन है दे विल गेट स्टेबलाइज्ड, ठीक है। ये स्टेबलाइज होंगे किस तरह से होंगे, या तो हमारे पास चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन होगी पाई बॉन्ड की, या फिर आपके पास डबल बॉन्डेड जो हमारे ऑक्सीजन एटम है उनके थ्रू जो है हमारे पास चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन होगी, और वहाँ से आपके पास ये जो एनायंस है वो सारे के सारे स्टेबलाइज्ड होंगे, ठीक है। दैट मीन्स कि जो नेगेटिव चार्ज है इन सभी हमारे पास जो भी कंजुगेट बेसिस बन रहे हैं, अब वो नेगेटिव चार्ज जो है वो स्टेबलाइज होगा through the charge distribution by these double bonded oxygen atoms के थ्रू। मतलब ये जो हमारे ऑक्सीजन एटम यहाँ पे प्रेजेंट होंगे वो इस नेगेटिव चार्ज को स्टेबलाइज करने में हेल्प करेंगे, ठीक है। तो चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन जब हमारे पास यहाँ से आपके पास जो है वो बड़े मतलब हमारे पास जब यहाँ से डीलोकलाइजेशन होगी हमारे पास, ठीक है, इस चार्ज की हमारे पास यहाँ से डीलोकलाइजेशन होगी तो उससे हमारे पास जो है आयन जो है वो ज़्यादा स्टेबलाइज हो, होना स्टार्ट हो जाएगा, ठीक है। तो इसका मतलब क्या है, जितनी ज़्यादा हमारे पास जो है यहाँ से डीलोकलाइजेशन होगी इस नेगेटिव चार्ज की, ठीक है, उतना ही ज़्यादा हमारे पास आयन जो है वो स्टेबलाइज होगा। जैसे एग्जांपल के तौर के ऊपर, ठीक है, ये आप सभी आप देख रहे हैं ना यहाँ पे हमारे पास क्या है, सभी के पास जो है नेगेटिव नेगेटिव चार्ज है, जितना ज़्यादा नेगेटिव चार्ज जो है वो स्टेबलाइज हो जाएगा हमारे पास यहाँ से, ठीक है। और वो स्टेबलाइज कौन करेगा, ये जो हमारे पास डबल बॉन्डेड यहाँ पे ऑक्सीजन एटम्स लगे होंगे, ठीक है, वो इस नेगेटिव चार्ज को स्टेबलाइज करेंगे, ठीक है, थ्रू द डीलोकलाइजेशन। तो जितनी ज़्यादा डीलोकलाइजेशन होती जाएगी हमारे पास उतना ही ज़्यादा ये नेगेटिव चार्ज जो है आपके पास स्टेबलाइज होगा, ठीक है। और अगर वो स्टेबलाइज होगा तो डेफिनेटली हमारे पास जो कॉन्जुगेट बेस होगा आपके पास वो स्टेबलाइज तो हो ही जाएगा, तो मतलब उसका जो नेचर रहेगा that will be your weakest, मतलब आपका कंजुगेट बेस जो है वो उतना स्ट्रॉन्ग बेस जो है बिहेव नहीं करेगा, क्योंकि आपके पास उसका जो नेगेटिव चार्ज है वो आपके पास स्टेबलाइज होता जा रहा है। अगर आपके कॉन्जुगेट बेस का नेगेटिव चार्ज जो अगर वो स्टेबलाइज नहीं होगा, ठीक है, तो इसका मतलब क्या होगा, वो आपके पास स्ट्रॉन्ग बेस बिहेव करेगा, ठीक है। मैं फिर से रिपीट कर रहा हूँ, अगर हमारे पास कॉन्जुगेट बेस ये जो मेरे चार बन रहे हैं, अगर यहाँ पे अगर आपका इनका नेगेटिव चार्ज जो है अगर वो स्टेबलाइज नहीं हो रहा है through the delocalization with the with these double bonded oxygen atoms, ठीक है, तो अगर वो उसके थ्रू जो है हमारे पास नेगेटिव चार्ज जो है वो स्टेबलाइज नहीं हो रहा है तो दैट मीन्स कि हमारे पास वो वाला जो कॉन्जुगेट बेस होगा वो सबसे ज़्यादा स्ट्रॉन्गेस्ट होगा, ठीक है। अगर ये नेगेटिव चार्ज जो है वो स्टेबलाइज हो गया थ्रू द डीलोकलाइजेशन तो वो वाला कॉन्जुगेट बेस जो है हमारा सबसे वीक रहेगा, ठीक है। तो ऑलरेडी मैंने आपको बता चुका हूँ जितना वीक कॉन्जुगेट बेस होगा उसका एसिड उतना ही स्ट्रॉन्ग होगा, एंड सिमिलरली जितना स्ट्रॉन्ग मेरे पास कॉन्जुगेट बेस होगा उसका एसिड उतना ही ज़्यादा वीक रहेगा। तो देखिए आप यहाँ से ईजिली समझ सकते हैं कि यहाँ पे हमारे पास चार ऑक्सीजन एटम है, ठीक है। तो यहाँ पे चार ऑक्सीजन एटम ईजिली इस नेगेटिव चार्ज को जो है वो आपके पास डीलोकलाइजेशन के थ्रू जो है वो स्टेबलाइज कर सकते हैं। दैट मीन्स कि हमारे पास मैक्सिमम स्टेबलाइजेशन जो होगी हमारे पास कॉन्जुगेट बेस के लिए वो यहाँ पे रहेगी, ठीक है। तो ये वाला जो हमारा परक्लोरेट आयन है ये सबसे ज़्यादा स्टेबलाइज हो जाएगा, ठीक है, थ्रू दी डीलोकलाइजेशन, ठीक है। तो इट मीन्स क्या इस, इसका मतलब क्या होगा कि नेगेटिव चार्ज जो सबसे ज़्यादा स्टेबलाइज होने की वजह से आपके पास ये जो हमारा आयन होगा ये सबसे ज़्यादा वीकेस्ट आपके पास कॉन्जुगेट बेस होगा अमंग दीज फोर। तो इसका मतलब कि अगर आपके पास कॉन्जुगेट बेस जो आपके पास वीक है तो उसका एसिड कैसा होगा, सबसे स्ट्रॉन्ग होगा, ठीक है। तो इस डीलोकलाइजेशन को मैं इस तरह से रिप्रेजेंट कर सकता हूँ, ठीक है। मैं सिंपल तरह से रिप्रेजेंट कर रहा हूँ। टेट्राहेड्रल आपके पास स्ट्रक्चर होता है इस परक्लोरेट आयन का, तो मैं टेट्राहेड्रल फॉर्म के अंदर नहीं जा रहा हूँ, मैं सिंपल आपके पास बता रहा हूँ कि आपके पास किस तरह से हमारे पास ये चार ऑक्सीजन एटम जो हैं वो आपके पास डीलोकलाइजेशन करके इस नेगेटिव चार्ज को जो है वो स्टेबलाइज करेंगे, ठीक है। So this is your negative charge, ठीक है, और यहाँ पे हमारे पास डीलोकलाइजेशन पाई बॉन्ड होगा यहाँ पे हमारे पास, ठीक है। तो दैट मीन्स कि हमारे पास चार ऑक्सीजन एटम्स जो हैं वो इस नेगेटिव चार्ज को सबसे ज़्यादा स्टेबलाइज कर पाएंगे, ठीक है। So this is the weakest conjugate base, ठीक है। ये हमारे पास सबसे वीक कॉन्जुगेट बेस होगा आपका, ठीक है, maximum stabilized, this is maximum stabilized, ठीक है। तो ये आपके सबसे, this is your weakest base, ठीक है। अगर मैं बेसिक नेचर की बात करूं तो ये आपका सबसे वीकेस्ट बेस होगा। सिमिलरली यहाँ पे हमारे पास ये जो आपके पास हाइपोक्लोराइट, ठीक है, हमारे पास जो आयन है ये वाला, ठीक है, यहाँ पे आपके पास क्या होगा, एक ही ऑक्सीजन एटम है, ठीक है। तो ये वाला नेगेटिव चार्ज जो आपके पास स्टेबलाइज नहीं होगा, दैट मीन्स ये आपके पास सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट बेस होगा, this is the strongest base, ठीक है। और बाकी जो आपके पास क्लोरे, आपके क्लोराइड, क्लोराइट एंड क्लोरेट आयंस हैं, they are also get stabilized, this is chlorine oxygen oxygen, ठीक है। यहाँ पे दो ऑक्सीजन एटम्स हैं, ठीक है, दिस इज नेगेटिव, एंड यहाँ पे तीन ऑक्सीजन एटम होंगे हमारे पास, chlorine oxygen oxygen and oxygen, ठीक है। यहाँ पे डबल बॉन्ड हमारे पास पाई इलेक्ट्रॉन आएगा and this is your negative charge.
अब देखिए, अब ध्यान से समझना। अब देखिए हमारे पास यहाँ पे क्या हो रहा है, मैंने आपको ऑलरेडी बताया कि चार ऑक्सीजन एटम है, इस नेगेटिव चार्ज को सबसे ज़्यादा स्टेबलाइज कर देंगे, ठीक है। तो ये सबसे ज़्यादा स्टेबलाइज हो गया हमारे पास परक्लोरेट आयन। तो इसकी जो हमारे पास अट्रैक्शन होगी फॉर द प्रोटॉन, ठीक है, जो इस आयन की अब टेंडेंसी होगी प्रोटॉन को अपनी ओर खींचने की, ठीक है, वो अब आपके पास बहुत ही कम हो जाएगी, क्योंकि ये वाला जो नेगेटिव चार्ज है वो स्टेबलाइज हो चुका है सारा का सारा थ्रू डीलोकलाइजेशन। तो मतलब इसकी टेंडेंसी जो होगी आपके पास प्रोटॉन को अपनी ओर खींचने के लिए वो आपके पास बिल्कुल ही कम हो जाएगी। That is why it is behaving as a weaker base, ठीक है, क्योंकि सबसे ज़्यादा स्टेबलाइज हो चुका है इसका नेगेटिव चार्ज, ठीक है। तो स्टेबलाइज होने की वजह से इसके पास जो टेंडेंसी होगी प्रोटॉन को अपनी ओर खींचने की वो सबसे कम रहेगी, ठीक है। तो इसका मतलब क्या होगा, अब ये प्रोटॉन को अपनी ओर खींचेगा कम, ठीक है, तो इसकी वजह से आपके पास जो इसका, अ, कॉरेस्पॉन्डिंग एसिड होगा, क्योंकि आपके पास कंजुगेट बेस जो है इसका वीक है, ठीक है, तो हमारे पास क्योंकि कॉन्जुगेट बेस मैंने आपको बता दिया ये वीक कॉन्जुगेट बेस होगा, तो जिसका एसिड बनेगा वो आपके पास बहुत ही स्ट्रॉन्ग बनेगा। तो देखिए सबसे ज़्यादा मिनिमम चार्ज स्टेबलाइजेशन कहाँ पे हो रही है, इसके अंदर सी एल ओ नेगेटिव, ठीक है। This is, this has a minimum charge stabilization, इसका जो चार्ज है सबसे कम स्टेबलाइज यहाँ पे हो रहा है, मिनिमम चार्ज स्टेबलाइजेशन। तो इसका मतलब क्या होगा, इसकी जो हमारे पास टेंडेंसी होगी प्रोटॉन को अपनी ओर खींचने की वो सबसे ज़्यादा होगी, ठीक है। So it will behave as a strongest base, ये सबसे स्ट्रॉन्ग कंजुगेट बेस होगा इन चारों में से, ठीक है। It is a strongest conjugate base इन चारों में से, तो दैट मीन इसका जो एसिड होगा वो आपके पास सबसे ज़्यादा वीक होगा, ठीक है। तो जो आपके पास हाइपोक्लोराइट एसिड हमारे पास होगा that is H C L O, ये सबसे वीकेस्ट आपके पास जो है वो एसिड होगा, ठीक है। तो compare to all of these four, तो मैंने आपको बता दिया कि on the basis of charge stabilization हम इस एसिडिक स्ट्रेंथ को जो है इजीली एक्सप्लेन कर सकते हैं कि जो आपके पास जो कॉन्जुगेट बेसिस बनेंगे, ठीक है, वहाँ पे किसके अंदर स्टेबलाइजेशन सबसे ज़्यादा हो रही है। तो आपने क्या याद रखना है कि जहाँ पे आपके पास सबसे ज़्यादा स्टेबलाइजेशन होगी, ठीक है, जैसे आप, आप यहाँ पे आपके पास परक्लोरेट के अंदर हो रही है तो आपके पास वो वीक कंजुगेट बेस हो जाएगा, क्योंकि आपके पास इसकी जो टेंडेंसी होगी प्रोटॉन को अपनी ओर खींचने की वो आपके पास कम होगी, क्योंकि आपके पास ये स्टेबलाइज हो चुका है। लेकिन यहाँ पे आपके पास क्या है कि ये सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट बेस होगा, इसकी जो टेंडेंसी है प्रोटॉन को अपनी ओर खींचने की वो बहुत ज़्यादा है, क्योंकि इसकी जो स्टेबलाइजेशन है वो नहीं हो पा रही है, क्योंकि यहाँ पे ऑक्सीजन एटम इतने ज़्यादा नहीं है कि वो आपके पास इसके नेगेटिव चार्ज को स्टेबलाइज कर सके। यहाँ पे तो चार ऑक्सीजन एटम्स हैं जो कि इसके नेगेटिव चार्ज को स्टेबलाइज कर सकते हैं, ठीक है। सो दिस मेक्स कि जो आपके पास सबसे वीक कॉन्जुगेट बेस होगा उसका एसिड उतना ही ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होगा, और जो आपके पास सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट कॉन्जुगेट बेस होगा उसका एसिड उतना ही वीक रहेगा। So on the basis of this effect आप कंपेयर कर सकते हैं कि हमारे पास जो, अ, हाइपोक्लोराइट होता है, this is the weakest acid compare to that of, uh, chloride, chlorate and your perchloric acid. तो दिस इज इंपॉर्टेंट टॉपिक, ठीक है। So this is the acidic strength of different oxo acids, ठीक है, जिसके अंदर हमने कंपेयर किया, uh, विद दैट ऑफ, uh, हमारे पास ऑक्सो जो मैंने यहाँ पे एटम लिया था, ठीक है, जो हमने ऑक्सो एसिड के अंदर जो हमने एटम कंसीडर किया that is your Z, that is your chlorine atom, ठीक है। तो यहाँ पे आपके पास ऑक्सो एसिड्स हैं क्लोरीन एटम के, सिमिलरली आप ऑक्सो एसिड जो है उनको कंपेयर कर सकते हो with that of nitrogen as well as sulphur. तो अगर मान लो कि मेरे पास यहाँ पे अगर मैं नाइट्रोजन की बात करता हूँ तो हमारे पास क्या होना था, एच एन ओ, ठीक है, when we have H N O two, ठीक है, then we have nitric acid H N O three, ठीक है। तो अगेन यही कंसेप्ट आएगा आपके पास कि चार्ज स्टेबलाइजेशन सबसे ज़्यादा किसके अंदर हो रही है, सिमिलर जो मैंने आपको एक्सप्लेन किया वो यहाँ पे भी एक्सप्लेन हो जाएगा। तो नाइट्रिक एसिड जो है सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट एसिड होगा अमंग इसके जो भी बाकी ऑक्सो एसिड्स होंगे। सिमिलरली सल्फर के केस में भी हम स्टडी कर सकते हैं यही इफेक्ट, ठीक है। तो this is sulphurous acid and this is your sulphuric acid. तो सल्फ्यूरिक एसिड ज़्यादा स्ट्रॉन्ग एसिड होगा compare to that of sulphurous acid. तो इसको आप कंपेयर कर सकते हैं on the basis of this conjugate basis जो आपके पास इनकी चार्ज स्टेबलाइजेशन रहेगी।